दोस्तों आज के इस वीडियो में हम XRP को लेकर बात करने वाले हैं कि XRP अब आगे जा सकता है कि नहीं जा सकता है, इसमें अब पंप आएगा कि नहीं आएगा या इससे भी ज़्यादा बड़ा पंप आएगा और आपको इसमें होल्ड करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इन सारी चीज़ों पे डिटेल में बात करने वाले हैं। इसलिए प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। आपकी एक लाइक मुझे नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करती है। और दोस्तों आपने Telegram Channel को भी ज्वाइन नहीं किया है तो उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, उसमें मैं आपको time to time free signal और जो भी इंस्टेंट अपडेट होते हैं देता रहता हूं। उस चैनल के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां पे जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको XRP को लेकर वन बाय वन करके सारी चीज़ें डिटेल में बताऊंगा, इसलिए प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखना। और मैं आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ, यहाँ कॉइन मार्केट के पे XRP की प्राइस देख सकते हो सत्तानवे रुपये के समथिंग है, लेकिन आप Wazirx पे जाके चेक करेंगे तो वहाँ पे दस पंद्रह रुपये का डिफरेंस देखने को मिलेगा। जो मैंने लास्ट वीडियो Wazirx का डाला था तो कुछ भाई ये बोल रहे थे कि भाई आपने ये वीडियो पहले रिकॉर्ड किया हुआ है क्या, दो सौ पचपन रुपये तो ये गया ही नहीं है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कॉइन मार्केट के पे और Wazirx की प्राइस में डिफरेंस होता है, आप खुद आके चेक कर लेना। चलो इस बात को छोड़ते हैं, मेन पॉइंट पे आते हैं। XRP की प्राइस में देखो अभी 19% का डाउन चल रहा है, BTC और इथीरियम के पेयर में भी ये डाउन चल रहा है। तो आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि भाई अब ये बहुत ज़्यादा डाउन जाएगा या इसकी प्राइस बहुत ज़्यादा नीचे चली जाएगी, अब ये ऊपर नहीं आएगा या कब ऊपर उठेगा। तो मैं एक एक करके सब कुछ बताता हूँ। तो सबसे पहले ये बात करते हैं कि क्या XRP अब यहाँ नीचे चला जाएगा, कभी ऊपर उठेगा ही नहीं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि XRP की प्राइस ऊपर जाएगी, लेकिन आपको थोड़ा होल्ड करके रखना होगा, पेशेंस रखना होगा। चलो एग्जाम्पल से समझाता हूँ। जब एक दो महीने पहले XRP की प्राइस बीस रुपये, पंद्रह रुपये या पच्चीस इसी रेंज में थी, तो सब लोग ये बोल रहे थे कि भाई इसमें से पैसा निकाल लो, ये कोई ख़त्म हो जाएगा और आपके पैसे डूब जाएंगे। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ और बहुत सारे लोगों ने इस पर ट्रस्ट किया और अपने पैसे को होल्ड करके रखे और अब वे अच्छे खासे प्रॉफिट में हैं। तो दोस्तों बात ये आती है कि XRP घटिया कोई नहीं है, बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट है, अच्छे चीज़ों के लिए बना है, तो ये डेफिनेटली आगे जाएगा। इस पर जो केस चल रहा है वो भी आज नहीं तो कल हट जाएगा और आपको XRP की प्राइस टेन डॉलर या इससे भी ऊपर देखने को मिल सकती है। और एक और इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ XRP को लेकर कि XRP की प्राइस ऊपर बढ़ सकती है। आप अगर XRP की हिस्ट्री का डाटा खोलकर देखेंगे तो आपको मालूम चलेगा कि XRP की जब भी प्राइस ऊपर जाती है तो उसके बाद से बहुत बड़ा रिट्रेसमेंट आता है और फिर वो थोड़े दिनों तक फ्लक्चुएशन में चलता है, फिर उसकी प्राइस ऊपर जाती है। तो मैं आपको प्रैक्टिकली भी दिखा दूंगा चार्ट में, तो आपको बिलीव हो जाएगा। मेरा ओपिनियन XRP को लेकर यही है कि आप सिर्फ XRP में अभी होल्ड करिए।
डरिए मत, पैनिक मत होइए, कहीं नीचे नहीं जाएगा। अगर आपने अभी इसमें एंट्री नहीं ले रखी है तो आपके लिए तो एक अच्छा मौका है, अभी डिप में एंट्री मिल जाएगी, नहीं तो बाद में आपको एंट्री नहीं मिलने वाली है। XRP बहुत ऊपर चला जाएगा। और दोस्तों मैंने आपको जब XRP की प्राइस तीस रुपये तैंतीस रुपये से कुछ थी तब भी एक टेलीग्राम पे बोल दिया था कि इसको ले लो, ये अच्छा खासा प्रॉफिट देगा। जिन भाइयों ने मेरी बात मानी थी उन्होंने एंट्री ली थी, आज भी वो प्रॉफिट में होंगे। अब आपके मन में ये आ रहा है कि हम सेल कर दे क्या यार, पता नहीं जाएगा नहीं जाएगा, हम तो जो प्रॉफिट मिल रहा था वो प्रॉफिट भी कम हो चुका है, तो क्या करें अब। तो मैं आपको हमेशा बोलता रहता हूँ प्रॉफिट बुक करते जाओ और होल्ड रखो। अभी तो इसका खेल ख़त्म नहीं हुआ है। जिन लोगों को ये लग रहा है कि इसका खेल ख़त्म हो चुका है, अब इसमें पंप देखने को नहीं मिलेगा, तो मेरा ओपिनियन तो ये है कि अब देखना XRP में मेरे ओपिनियन से इसकी प्राइस कितनी ऊपर जाएगी। ये तीन डॉलर को भी टच करेगा या इवन हो सकता है ये पाँच डॉलर को भी टच करके आ जाए। अभी फ़िलहाल हम हवा में बातें नहीं कर सकते हैं कि ये टेन डॉलर का चला जाएगा, इतना ऊपर चला जाएगा। अभी थोड़ा जो बेसिक चीज़ है उसको समझते हैं। अभी इसने जो ऑल टाइम हाई मारा है उसके बाद से इसकी प्राइस डाउन हुई है, फ्लक्चुएशन में चल रहा है। और दोस्तों ऐसा ही XRP में पीछे भी हुआ है, हिस्ट्री में जाके देख लो, XRP में जब भी ये ऑल टाइम हाई जाता है तो उसके बाद से इसकी प्राइस ट्रेस होके फ्लक्चुएशन में चलने लग जाती है। तो एक बार मैं आपको इसका चार्ट में दिखाता हूँ। यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पे आप चार्ट देखिए, आपको इसके चार्ट में ही स्क्रॉल करके दिखाता हूँ। यहाँ पे यहाँ पीछे आते हैं और इधर स्क्रॉल करते हैं, यहाँ से आते हैं। ये कब का है ये चार्ट, अगस्त का ना, राइट। अब यहाँ पे आप देखिए, ज़्यादा पीछे नहीं जाते, अब की बात कर लेते हैं। जब XRP यहाँ पे देखो ये ऊपर गया, उसके बाद से इसकी प्राइस में थोड़ा रिट्रेसमेंट आया और यहाँ पे रिट्रेसमेंट आया, उसके बाद से इसने फ्लक्चुएशन करता रहा करता रहा करता रहा, फिर ये पंप हुआ। यहाँ पे देख सकते हैं आप, पंप होने के बाद फिर से इसमें थोड़ा रिट्रेसमेंट आया और यहाँ पे बहुत बड़ा रिट्रेसमेंट हुआ और फिर से इसकी प्राइस फ्लक्चुएशन में चली गई। फिर ये थोड़ा पंप करने की कोशिश की, प्राइस फिर से यहाँ पे फ्लक्चुएशन मोड में रहा। यहाँ तक देख सकते हो, ये दिनों में है, लॉन्ग टर्म का है। यहाँ पे एक कैंडल वन डे की है। तो यहाँ पे फिर आगे देख सकते हो, यहाँ पे अभी का आ गया करंट सिचुएशन का चार्ट। इसने ऑल टाइम हाई मारा, फिर से इसकी प्राइस रिट्रेस हो चुकी है और अब वो फिर से वही हिस्ट्री को दोहराएगा। ये इसकी प्राइस रिट्रेस होगी, फ्लक्चुएशन में चलेगा थोड़े दिन, फिर ये पंप होगा। तो आपको मेरे ओपिनियन में होल्ड करना चाहिए, होल्ड करोगे तो बेटर रहेगा। और अगर डर के रहोगे कि यार अब तो ये नहीं जाएगा, नीचे चला जाएगा, जो भी प्रॉफिट मिल रहा है वो भी चला जाएगा, तो आप बस फिर देखते रह जाएंगे। आप खुद गलती करते हैं, आप प्रॉफिट बुक तो करते नहीं हैं। जब ऑल टाइम हाई पे चला जाता है तो प्रॉफिट बुक कर लिया करो, आगे कभी ऐसी दिक्कत आएगी नहीं। तो आपके पास जो नीचे की एंट्री है उसको लूज़ मत करना और बस इसमें पैसे पड़े रहने दो। आपका अमाउंट देखना कितना ऊपर चला जाएगा। XRP तीन डॉलर को भी टच कर सकता है, पाँच को भी टच कर सकता है। यहाँ पे अभी कोई कुछ नहीं बोल सकता है। अभी एक दो महीने पहले की बात कर लो, XRP को लेकर सब नेगेटिव थे, सब ने ये बोला था कि ये बस ख़त्म होगा, तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। देखो XRP ने कितना अच्छा धमाल मचाया है, इसकी प्राइस में कितना उछाल आया है। जैसे ही इसका जो ये केस चल रहा है वो सब कुछ ठीक होने लग जाएगा। XRP बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है ये, डेफिनेटली देखना ये सेटलमेंट कर लेगा और उसके बाद इसमें इतना उछाल आएगा कि आप तब एंट्री ले भी नहीं पाओगे। तो अभी आप होल्ड करके रखोगे तो अच्छी बात है, और अगर आपने अभी इसमें एंट्री नहीं ली है और आप चूक गए हैं तो आपको भी एंट्री लेने का मौका मिलेगा। जैसे ये डिप में आए, अभी रिट्रेस हो तो आप एंट्री ले सकते हो। और आज वैसे भी मार्केट में crash आया हुआ है तो आपको इससे अच्छी एंट्री नहीं मिल पाएगी मेरे ओपिनियन में। और ये वीडियो कल आएगा, मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा कि आप इसमें एंट्री ले सकते हो। तो बस मेरा कहना इतना सही है कि XRP अच्छा प्रोजेक्ट है, आगे जाएगा, होल्ड करके रखिए, अच्छा खासा बेनिफिट देगा आपको। तो दोस्तों मैंने XRP को लेकर आपके सारे डाउट क्लियर कर दिए हैं। अगर अभी भी आपके मन में XRP को लेकर कोई डाउट है तो वो भी बता सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आगे भी आपको इसी तरीके से अच्छे अच्छे वीडियो मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके बता दीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.